चलिए गुड इवनिंग दोस्तों, गुड इवनिंग सभी लालों को प्रणाम, लालियों को प्रणाम, सभी को नमस्ते। क्या हाल चाल है सबके? बढ़िया। आ जाइए सभी लोग, है ना। आज गांधी जी और शास्त्री जी का बर्थडे सेलिब्रेट करना है, सब लोग को आना है आज, है ना। केक काटेंगे अभी आधे घंटे बाद, सभी लोगों को आ जान दो, है ना। तो केक कटिंग का प्रोग्राम रखा गया है और फिर पार्टी आज गांधी जी बोल रहे कि शास्त्री जी आप दे दो, शास्त्री जी बोल रहे गांधी जी आप दे दो, मैं कल दे दूंगा। तो अब दोनों से डिस्कस कर लेंगे, आप बोल रहे बच्चों से पूछ लेंगे किसको क्या देना कब, तो ये बता देंगे फिर आप लोग इनको, तो पार्टी आपको भेज बोल देंगे कहाँ आना है, ठीक है। तो गांधी जी और शास्त्री जी का बर्थडे है आज, है ना। बर्थडे एक दिन है बट वर्ष अलग अलग है, ठीक है। तो विशेष में गांधी जी और शास्त्री जी के बारे में है। इस बात पे वीडियो को लाइक कर दो, जो शेयर कर दो आज भैया, है ना। उसके बाद में आपका ये आपका क्विज जोन है, ठीक है, वो दिखाओ। चलो ये क्विज जोन है आपका, ये क्या है, ये क्विज जोन आपका यहाँ एमसीक्यू प्रैक्टिस के लिए आपको मिलेंगे। ये टेलीग्राम चैनल है, ये आपको याद रखना है। यहाँ इसकी पीडीएफ आपको प्रोवाइड करवा जाएगी, करवा दी जाएगी दोस्तों। उसके अलावा ये आपका शेड्यूल आपके सामने दिखाई पड़ रहा है। तीन अक्टूबर ज्योग्राफी सुबह नौ बजे, जामिल सर बारह बजे साइंस के साथ, उन्नति मैडम सर मतलब मैं static gk लेके आपकी सेवा में हाजिर हूँ पाँच बजे, और प्रवेश सर छः बजे आपको रीजनिंग के साथ में मिलेंगे। तो सभी लालियों को प्रणाम है, सभी लालों को प्रणाम, बहुत अच्छे होंगे इसी उम्मीद करता हूँ, ठीक है। इस क्लास को आप आदत सी बना लो, इस क्लास को आपको डेली देखना बेटा, क्या करना है, डेली देखना है, चाहे जीएस में कहीं कुछ भी करो, ये क्लास आप देख लो, रामबाण है आपके लिए। सारे सब्जेक्ट में इसमें कवर करवा देता हूँ, इवन करंट अफेयर भी अपन रिवीजन भी कर लेते हैं, मस्ती भी कर लेते हैं। अजंता एलोरा की गुफाएं कहाँ पर आपके औरंगाबाद में है। अजंता की गुफाओं का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? हरिसेना के द्वारा। अजंता में गुफाओं की कुल संख्या कितनी? उनतीस है। अजंता की गुफा किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म से। अजंता की गुफाओं को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में कब शामिल किया गया? नाइनटीन एटी थ्री में शामिल किया गया था, ठीक है। तो फटाफट से वीडियो को लाइक शेयर कर दो। चलिए पहला प्रश्न, पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर विनोद, ठीक है। चलिए तो ऐतिहासिक लेखों का संरक्षण विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? एपिग्राफी है ना, एपिग्राफी आपके अभिलेखों का अध्ययन इसमें क्या है आपका अभिलेखों का अध्ययन, एपिग्राफी का का अध्ययन आपके अभिलेखों का अध्ययन हो गया है। म्यूजियोलॉजी में आपके ऐतिहासिक लेखों का संरक्षण, ठीक है, म्यूजियोलॉजी में क्या आपके, तो म्यूजियो म्यूजियोलॉजी में ऐतिहासिक लेखों का संरक्षण है। प्रतिमा विज्ञान, इसमें आपके मूर्ति मूर्ति का जो है ना, मूर्ति एवं कला कृतियां, ठीक है। इसके अलावा मुद्रा शास्त्र में मुद्राओं का अध्ययन, मुद्रा शास्त्र में करेंसी मुद्राओं का अध्ययन, ये आपको याद रखना। बड़ा ही सरल प्रश्न था। वीडियो को लाइक शेयर कर दो। गांधी जी और शास्त्री जी का बर्थडे सेलिब्रेट करेंगे हम आज, है ना। अभी साढ़े पांच बजे केक कटिंग, साढ़े पांच नहीं पौने छह बजे रखेंगे, है ना। जनता को आ जान दो अभी, फिर बोलोगे मुझे तो केक ही नहीं मिला, केक कटा सब में बटा ही नहीं। तो ऐतिहासिक लेखों का संरक्षण विज्ञान की शाखा के अंतर्गत, तो वो है आपके एपिग्राफी, अभिलेखों का अध्ययन, इसमें अभिलेखों का अध्ययन एपिग्राफी। म्यूजियोलॉजी इसका आंसर होगा। प्रतिमा विज्ञान, इसमें आपके मूर्ति एवं कला कृतियां इसका अध्ययन करते हैं। मुद्रा शास्त्र में करेंसी मुद्राओं का अध्ययन, मुद्राओं का अध्ययन बेटा, ठीक है। तो पहले का आंसर सी होगा, पहले का आंसर सी होगा, ये आपके सामने आपको दिखाई पड़ रहा है। विशेष गांधी जी एवं शास्त्री जी में आज अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस की शुरुआत कब हुई थी आपके? तो non violence day, international non violence day, तो अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस आपके 2 अक्टूबर को मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन गांधी जी का जन्म हुआ था। और इसकी शुरुआत यूएनओ के द्वारा कब हुई है आपके? तो इसकी शुरुआत हुई आपके 2007 में। कब आपके? 2007 में इसको प्रारंभ किया गया था। तो 2007 से इसकी शुरुआत मानी गई। इसको स्टार्ट कब से किया गया है? तो इसकी शुरुआत या इसकी स्टार्टिंग कब से है? तो इसकी शुरुआत या स्टार्टिंग कब से है? तो शुरुआत या स्टार्टिंग ये आपको याद रखना है कि शुरुआत या स्टार्टिंग 2007 से यूएनओ के द्वारा 2 अक्टूबर को इंटरनेशनल नॉन वायलेंस अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस, क्योंकि इसी दिन हमारे सल्लू बाबा गांधी जी का क्या हुआ था, जन्म। तो गांधी जयंती के उपलक्ष्य में ही अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है। समझते हैं आगे अगला, ये लो अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर। राधे राधे, जय श्री महाकाल। चंचल, अज्जू पहलेश, यूनिक फैक्ट, काना, अरे काना भैया भी आ गए तो पार्टी में। गांधी जी के साथ जाओगे शास्त्री जी के साथ? कैलाश अजनारे, रागनी पाल, निक्की विश्वकर्मा, आर्यन की डॉक्टर साहिबा, आयुष सोलंकी, आकाश, सुस्मिता, पायल परमार, बहुत बढ़िया। सल्तनत के इतिहास में पहली बार मंगोल क्षेत्र पर कब्जा करने के लिए दिल्ली के किस सुल्तान ने अभियान की योजना बनाई थी? तो वो था आपका मोहम्मद बिन तुगलक। कौन था आपका? मोहम्मद बिन तुगलक। तो दिल्ली सल्तनत के इतिहास में पहली बार मंगोल क्षेत्र पर, ये आपका खुरासान वाला जो क्षेत्र, कौन सा आपका? खुरासान, ठीक है। तो ये जो आपका खुरासान वाला क्षेत्र है, कौन सा क्षेत्र आपका? खुरासान। यहां पर पॉलिटिकल वैक्यूम, राजनीतिक शून्य की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, यहां पर खालीपन आ जाता है।
यहाँ लोग आपस में झगड़ रहे थे कि मैं राजा बनूं, अज्जू बोले कि मैं राजा बनूं, चंचल बोले कि मैं राजा बनूं, आरती बोले कि मैं राजा बनूं, रिंकू बोले कि मैं राजा बनूं। तो सब लोग आपस में झगड़ रहे थे। तो इसका फायदा उठाना चाहा है किसने? आपके मोहम्मद बिन तुगलक ने। और मोहम्मद बिन तुगलक ने तीन लाख सत्तर हजार लोगों को अपनी सेना में भर्ती कर लिया। तीन लाख सत्तर हजार लोगों को अपनी सेना में भर्ती कर लिया। और मोहम्मद बिन तुगलक ने इन तीन लाख सत्तर हजार लोगों को एडवांस सैलरी दे दी, एक साल का क्या कर दिया, वेतन भी दे दिया, एक साल की एडवांस सैलरी वेतन भी दे दिया। और मोहम्मद बिन तुगलक कहता है कि जब भी मैं आपको बुलाऊं आप सब लोग चल के आ जाना। तो इन्होंने कहा कि साहब आप तो मिस कॉल कर देना, है ना, बाबू के साथ केपे में तो उठ के हम आ जाएंगे, ठीक है, आप चिंता मत करो। बोले ठीक है। अब अभियान आती है, अब बारी आती है अभियान करने की, चलो भैया खुरासान, लोग आपस में झगड़ उसका फायदा उठाते अपन, और क्यों ना अपन कब्जा जमा लें। अब जैसे ही मोहम्मद बिन तुगलक खुरासान के लिए निकलता है, कुछ ही दूरी पर पहुंचा और उधर से अज्जू का फोन आया कि भाई राजा साहब, जो यहाँ पर पॉलिटिकल वैक्यूम, जो राजनीतिक शून्य की जो खाली थापन था, जो लोग आपस में झगड़ रहे थे, उन लोगों ने आपस में समझौता करके क्या कर लिया, एक राजा चुन लिया। तो ये प्रैक्टिकल बेचारे का क्या होता है, फेल हो जाता है। इनको एक साल की एडवांस सैलरी भी दे दी थी किसने, आपके मोहम्मद बिन तुगलक ने, ठीक है। तो ये अभियान करेगा परंतु इसका प्रैक्टिकल क्या होता है, फेल हो जाता है। जो मोहम्मद बिन तुगलक है इसको असफलताओं का बादशाह कहा जाता है, रक्त पिपासु, पागल सुल्तान, वाइसफुल किंग, है ना, दिल्ली सल्तनत का सबसे पढ़ा लिखा मूर्ख विद्वान शासक था। तो वो कौन था विनोद आपका? मोहम्मद बिन तुगलक। अरे जोना खा, चलो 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 चलो। अगला, दक्षिण अफ्रीका के किस रेलवे स्टेशन पर महात्मा गांधी को ट्रेन से फेंक दिया गया था? सल्लू बाबा को ट्रेन से फेंकना मतलब समझ रहे हो आप, है ना, मौत के मुंह में हाथ डालने वाली बात है, ठीक है। शेर के मुंह में बोले आपने हाथ डाल दिया और बोले ले काट काट काट, तो शेर कोई छोड़ रहा, बोले रुक तेरे को बताता हूँ, ठीक है। तो गांधी जी क्या है, अफ्रीका गए थे कब आपके? तो अफ्रीका गए थे 1893 में, दादा अब्दुल्ला एंड कंपनी का मुकदमा लड़ने के, दादा अब्दुल्ला, ठीक है। तो दादा अब्दुल्ला एंड कंपनी, दादा अब्दुल्ला एंड कंपनी का मुकदमा लड़ने के लिए गांधी जी कहाँ गए थे आपके? तो दादा अब्दुल्ला एंड कंपनी का मुकदमा लड़ने के लिए, ठीक है, तो दादा अब्दुल्ला एंड कंपनी का मुकदमा लड़ने के लिए सल्लू बाबा हमारे गांधी जी कहाँ गए थे? अफ्रीका 1893 में। एक बार गांधी जी क्या करते हैं, डरबन से प्रिटोरिया की यात्रा कर रहे थे, सॉरी हाँ डरबन से प्रिटोरिया, ठीक है। तो डरबन से प्रिटोरिया की यात्रा कर रहे थे कौन? हमारे सल्लू बाबा गांधी जी। कौन आपके?
गांधी जी, तो गांधी जी एक बार डरबन से प्रिटोरिया की यात्रा कर रहे थे। अब हुआ क्या विनोद, देखो इधर, देखो इधर, आपस में क्यों बात कर रहे, डंडा रखा मेरे पास में, आके बस चालू हो जाते, चेटा चेटी चालू, ठीक है। तो गांधी जी एक बार कहां से कहां जा रहे थे, तो गांधी जी एक बार डरबन से प्रिटोरिया जा रहे थे। डरबन से प्रिटोरिया वही अफ्रीका में। तो देखो गांधी जी एकदम वेल टू do family से बिलोंग करते थे। गांधी जी से कोई गरीब थोड़ी ना थे, वो कम कपड़े पहनते थे, वो उनका अपना शौक था और उसका भी कुछ कारण मैं आपको इतिहास में पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो गांधी जी कम कपड़े पहनने का भी कुछ कारण था, ठीक है। अब क्या हुआ, वहां जो ट्रेन चल रही थी अफ्रीका में, वहां पर ट्रेन के डब्बे पर क्या लिखा था, Indians and dogs are not allowed, मतलब हमारी तुलना कुत्तों के साथ में कर रहे थे। ओ हो हो हो। अब गांधी जी क्या है, एकदम वेल टू do family से बिलोंग, गांधी जी पैसे वाली पार्टी थी। अब गांधी जी, भाई कोई आदमी लंदन पढ़ने जा रहा मतलब ऐसे ही चले जाएगा क्या? हाँ समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? बहुत बढ़िया बच्चे हो, ठीक है। तो गांधी जी ने फर्स्ट सेकंड डब्बे का टिकट ले लिया, फर्स्ट सेकंड एसी का, और गांधी जी यात्रा कर रहे थे और डब्बे पे लिखा था Indians and dogs are not allowed. अब गांधी जी डरबन से प्रिटोरिया की यात्रा कर रहे, फर्स्ट सेकंड टीयर का डब्बे का और टिकट विकट ले लिया किसने, आपके गांधी जी। गांधी जी कुछ ही दूरी पर पहुंचेंगे और डरबन से प्रिटोरिया के बीच में एक स्टेशन आता है जिसका नाम था आपका पीटर मैरिसबर्ग। क्या नाम था आपका? पीटर मैरिसबर्ग, ठीक है। तो पीटर मैरिसबर्ग नामक स्टेशन पर गांधी जी को ट्रेन से क्या कर दिया, धक्का दे दिया। क्या दे दिया आपका? धक्का। अब गांधी जी को धक्का दिया, गांधी जी ने बोला अब छोड़ेगा नहीं सल्लू बाबा, ठीक है, तुमने मुझे छेड़ा, मधुमक्खी के छत्ते में हाथ डाला, ठीक है। तो गांधी जी को पीटर मैरिसबर्ग नामक स्टेशन पर धक्का तो दिया, परंतु गांधी जी ने आगे चलकर जो बैंड बजाई अंग्रेजों की, उसका तो कोई जवाब मेरे पास है, परंतु वो इतिहास के लेक्चर में बताऊंगा आपको, ठीक है। गांधी जी ने सबकी चटनी बना दी यहाँ पर, ठीक है। तो उनको पीटर मैरिसबर्ग नामक स्टेशन पर गांधी जी को ट्रेन से धक्का दे दिया था, डरबन से प्रिटोरिया यात्रा कर रहे थे। तो कहानी तो बड़ी लंबी है, अब कब बताऊंगा मैं आपको, क्योंकि समय कम है और प्रश्न ज्यादा है। गांधी जी भैया बहुत खतरनाक थे, गांधी जी को तुम जानते नहीं हो अभी, है ना। गांधी जी समझ रहे हो, कस्तूरबा बोलती कि पढ़ने तो जा रहे हो अफ्रीका, वहां जा रहे हो लंदन, बोले देखना कुछ लफड़ा मत करना, बोले ये फोन ले रहा तेरे पास रख, वीडियो कॉल कर लेना। बोले वीडियो कॉल नहीं, बोले भरोसा है तुम पे। तो फिर बोले काई के लिए बोल रही, बोले पगली तेरे लिए तो कमाने जा रहा हूं मैं, ठीक है। तो गांधी जी बड़े कलाकार व्यक्ति भी थे एक तरीके से, है। चलो वीडियो को लाइक मत करना है ना, बस फ्री फंड में श्रीखंड है, लाइक कोई नहीं करेगा, मतलब हद है यार, है। गांधी जी और शास्त्री जी ऊपर से देख रहे होंगे, बोले क्या केक खिलाएं इनको। ब्रिटिश शासन के दौरान निम्न में से कौन सा संगठन अन्य तीन संगठनों की तुलना में पहले स्थापित किया गया था?
ठीक है, तो प्रार्थना समाज आपके 1867 में प्रार्थना समाज की स्थापना, सत्य शोधक समाज की स्थापना 1873, ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में। देखो परमहंस मंडली की स्थापना कुछ किताबों में 1840 लिखा है, कुछ में अठारह सौ उनचास लिखा है, तो अलग-अलग किताबों में अलग-अलग बताया जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर इसका आंसर तो खैर ब्रह्म समाज आएगा। इसका आंसर क्या आएगा आपका? ब्रह्म समाज। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है कि भाई इन संगठनों में सबसे पहले स्थापित ब्रह्म समाज, प्रार्थना समाज की स्थापना आत्माराम पांडुरंग के द्वारा, और सत्य शोधक समाज ज्योतिबा फुले, ज्योतिराव गोविंदराव फुले, ब्रह्म समाज राजा राम मोहन राय। चलिए, तो तीसरे का आंसर बेटा क्या होगा? तीसरे का आंसर आपका डी होगा, तीसरे का आंसर। ठीक है, चलिए, हाँ गुड गुड, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, शाबाश। ये देखो राजा राम मोहन राय। महात्मा गांधी ने भारत में अपना पहला जन भाषण कहाँ दिया था? गांधी ने पहली बार भाषण कहाँ दिया था? कौन बताएगा आप में से, बताओ। काना मैम की क्लास नहीं लगती अब क्या? अच्छा, काना ने सबका ठेका लिया बेचारा, सब मैडमों का काना ही बताएगा कौन सी मैडम की क्लास कब लग रही है। तो गांधी जी ने पहली बार अपना जन भाषण कहाँ दिया था? वाराणसी में, है ना, वाराणसी। अब कुछ बच्चे आंसर कर रहे हैं चंपारण। अरे चंपू, चंपारण कहाँ से आ जाएगा? यहाँ क्वेश्चन कुछ और है। ठीक है, महात्मा गांधी ने भारत में अपना पहला जन भाषण जनता को कहाँ पर पहली बार संबोधित किया था? तो पहली बार संबोधित किया था आपके वाराणसी में। कहाँ पर? आपके वाराणसी में। ठीक है, देख रहे हो गांधी जी को, ये रहे हमारे गांधी जी। वैष्णव जन तो तेरे कहिए, बड़ी फेवरेट थी गांधी जी की, हालांकि लेखक उसके नरसिंह मेहता है। भारतीय संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद नागरिकों के लिए आजीव, आजीविका के पर्याप्त साधनों का अधिकार सुनिश्चित करने के लिए राज्य को निर्देश देता है? अब भाई डीपीएसपी की बात चल रही है, आंसर कर दो। डीपीएसपी की बात चल रही है। अल्पसंख्यक वर्ग के हितों का संरक्षण, अल्पसंख्यक, ठीक है, अल्पसंख्यक, अल्पसंख्यक, अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण, हितों का संरक्षण, अल्पसंख्यक वर्गों हितों का संरक्षण, ये आपके धर्म में अभिवृद्धि की बात करता है। ठीक है, तो क्या आपके धर्म की अभिवृद्धि की बात करता है, और इसका आंसर होगा आपके 39। इसका आंसर क्या होगा? 39। जो आपके DPSP directive principle of state policy, आपका जो DPSP directive principle of state policy है ना, और धार्मिक अभिवृद्धि की बात, और अनुच्छेद उनतालीस डीपीएसपी राज्य को निर्देश देने की बात चल रही है। तो इसका आंसर क्या होगा? <coughs> 4 का आंसर सी होगा, है ना।
सुनील गौतम, धन्यवाद सर, बहुत ही बेहतरीन क्लास आपकी होती है हमेशा, थैंक यू सर। वाह यार, सुनील गौतम का नाम आ गया। कहाँ गया सुनील? चीकू है, चीकू। चलो ये आपका सूर्या भार्गव, ठीक है, सूर्या भार्गव के लिए तालियां, ठीक है। अंकित शर्मा के लिए तालियां, अंकिता शर्मा, ठीक है, अंकिता शर्मा के लिए तालियां, रूपाली साहू के लिए तालियां, इन्होंने भी बहुत अच्छे आंसर किए हैं, ठीक है। चलिए तो इन लोगों ने देखो, तुम भी करो, तुम्हारा नाम भी आएगा, ठीक है। सर अब की बार पॉलिटी की क्लास ले आओ। कहाँ ले आऊं बेटा, मैराथन में? अब कोई संडे मुश्किल है मैराथन, देखो अब क्या होता है, कभी मैं रहा तो ले लूंगा, नहीं रहा तो फिर नहीं ले पाऊंगा। सर तो परसों मेरा एग्जाम, ऑल द बेस्ट, जिसका पेपर है। चीकू यहीं हो सर, देखो तो, अरे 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 तुम कहाँ जाओगे, यहीं हो, गुड। अभी ना जाओ छोड़ के दिल भरा नहीं भाई सुनील, है ना। भारत में महात्मा गांधी का पहला आंदोलन कहाँ था? तो महात्मा गांधी ने भारत में पहली बार आंदोलन किया था आपके चंपारण, नील की खेती। किसकी खेती आपकी? नील की खेती। तीन कठिया पद्धति लागू थी नील की खेती आपकी, तीन कठिया पद्धति क्या थी आपके? नील की खेती, तीन कठिया पद्धति यहाँ पर लागू थी चंपारण। ये कहानी 1917 की है। हालांकि इसके पहले गांधी जी ने सत्याग्रह का प्रयोग अफ्रीका में किया था। इसके पहले गांधी जी ने सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किया था आपके? अफ्रीका में 1906 में। 1906 में गांधी जी ने पहली बार सत्याग्रह का प्रयोग अफ्रीका में किया था, परंतु भारत में चंपारण, बिहार में तीन कठिया पद्धति, नील की खेती 1917 में, ठीक है। चलो आज ये कहाँ गए तीनों जिज्जी लोग, आज दिख नहीं रही है, लक्ष्मी, कृतिका, किरण है, तभी आज शांत है कमेंट बॉक्स। तीनों आज कहीं मूवी देखने तो नहीं गई? चलो निक्की, चंचल। भारतीय संविधान के अनुसार विधान है ना, के अनुसार विधान की अवशिष्ट शक्तियां किसमें निहित है? अवशिष्ट शक्तियां, जुडिशरी पावर, अवशिष्ट शक्तियां। ऐसा थोड़ी करेंगे कि वीडियो को लाइक कर दे बिना बोले, काहे क्या करेंगे भैया, क्यों करें, हमारा क्या लग रहा है। वो अलग नाम से आईडी बना के होगी आज, तीनों ने प्लान बनाया होगा, है ना। भारतीय संविधान के अनुसार विधान की अवशिष्ट शक्तियां किसमें निहित है आपके? 248, अनुच्छेद 248 आप पढ़ो, अनुच्छेद 248। तो आर्टिकल 248 ये आपके संसद, क्या आपका आ, संसद है ना। चलिए नया संसद भवन बन चुका है। देखो गांधी जी को, देख रहे हो, अलग ही टशन है बाबा का, अलग ही स्वेग है एकदम है, इनकी जो झलक सबसे अलग। ओ हो हो, लक्ष्मी मीना आ गई है जी, इधर देखो इधर, अरे मेरे को लगा तीनों कहीं गई है उत्पात करने। सुनील बोले कि मेले में घूम रही है सर। महात्मा गांधी ने एकमात्र कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता कब और कहाँ की? तो एकमात्र अधिवेशन 1924 में आपका कांग्रेस का एकमात्र अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता करेंगे गांधी जी, बेलगांव अधिवेशन। कौन सा आपका? बेलगांव, ठीक है। तो बेलगांव अधिवेशन आपके कर्नाटक, बेलगांव अधिवेशन आपके कर्नाटक, ठीक है। तो बेलगांव अधिवेशन कहाँ पर आपके? तो बेलगांव अधिवेशन आपके कर्नाटक में, ठीक है। बेलगांव अधिवेशन कर्नाटक 1924 में एकमात्र अधिवेशन की अध्यक्षता करेंगे गांधी जी। कोई 1931 लिख रहा है, अरे विनोद 1931 तो गोलमेज सम्मेलन, वहां गांधी जी पार्टिसिपेट करने गए थे, ठीक है, ये अलग है और वो अलग है। चलो, गांधी जी ने पहली बार पार्टिसिपेट किया था आपके कलकत्ता अधिवेशन में, है ना, 1901 में, है ना, जिसकी अध्यक्षता आपके दिनशा वाचा करते हैं। यहाँ पहली बार, हालांकि गांधी जी अफ्रीका से आए थे, अफ्रीका से कहाँ आए थे? भारत आए थे गांधी जी, ठीक है। खैर अफ्रीका में ही थे गांधी जी, ठीक है। सर प्लीज थोड़ा फास्ट बढ़ा दो। <laughs> बाबा रे बाबा, हाँ लक्ष्मी जी जी ने एंट्री की है। लक्ष्मी जी जी की दो सहेलियां पता नहीं कहाँ गई है वो, लक्ष्मी जी जी को छोड़ के। 1963 में निम्न में से कौन सा राज्य एक अलग राज्य बनकर उभरा था, है ना? इसका आंसर करिए, है ना, इसका आंसर करो आप फटाफट। देखो त्रिपुरा बना था 1972 में, त्रिपुरा 1972 में। अरुणाचल प्रदेश आपके 20 फरवरी 1987 में, है ना, इसको नेफा भी कहा जाता है अरुणाचल प्रदेश को, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी, ठीक है। तो north east frontier agency NEFA Arunachal Pradesh को ये आपको याद रखना है। और नागालैंड भारत का सोलहवें नंबर का राज्य, कौन से नंबर का आपका? सोलहवां राज्य है नागालैंड, ठीक है। उन्नीस सौ तिरसठ में राज्य बनकर उभरा सामने आया। त्रिपुरा 1972, नागालैंड भारत का सोलहवां राज्य उन्नीस सौ तिरसठ में, Arunachal Pradesh NEFA north east frontier agency 20 फरवरी 1987। चलेंगे आगे, है ना। ये लो, महात्मा गांधी जी ने हरिजन सेवक संघ की स्थापना पुणे में किस वर्ष में की थी, है ना। हरिजन सेवक संघ की स्थापना गांधी जी ने, जिनका पेपर ऑल द बेस्ट बेटा, है ना। काय का पेपर है वैसे, सीपीओ का है क्या? हम्म, सूरज सिंह बोल रहा कोई नेट दे दो, कर दिया मैंने हॉटस्पॉट चालू, ओपन है, कर लो।
महात्मा गांधी ने हरिजन सेवक संघ की स्थापना 1932 में, हरिजन सेवक संघ की स्थापना, है ना, जिसके पहले अध्यक्ष घनश्याम दास बिरला थे। पहले अध्यक्ष कौन थे आपके? जिसके पहले अध्यक्ष थे आपके घनश्याम दास जी बिरला। गांधी जी ने हरिजन पत्र का प्रकाशन भी किया था। गांधी जी ने आपके हरिजन पत्र का प्रकाशन भी किया था 1933 में। तो 1933 में गांधी जी ने हरिजन पत्र का प्रकाशन किया था और 1930 में हरिजन सेवक संघ की स्थापना पुणे में, जिसके पहले अध्यक्ष घनश्याम दास बिरला जी थे। ठीक है, चलो बाबा इसका आंसर कर दो, इसका आंसर कर दो फटाफट, क्या आएगा? मिनिकाय और लक्षद्वीप आपका 9 डिग्री, अंडमान निकोबार आपका यह तो सबसे सड़ा प्रश्न है 10 डिग्री, मालदीव और लक्षद्वीप है ना आपका 8 डिग्री, और यहाँ पर 11 डिग्री चैनल है ना अमीनी दीवी और कन्नौर के मध्य। ठीक है, तो ये आपको याद रखना, अमीनी दीवी आपका लाका दीवी, अमीनी दीवी, ठीक है सब। तो 11 डिग्री चैनल निम्न में से किन द्वीप समूह को विभाजित करता आपका? अमन दीवी है ना, अमन दीदी मत कर लेना, अमन दीवी द्वीप और कन्नौर है ना। चलिए 7 का आंसर डी होगा। हाँ भाई सिद्धार्थ सिंह सिसोदिया जी प्रणाम, है ना। चलिए, महात्मा गांधी की समाधि स्थल का नाम क्या? इतना सरल प्रश्न कौन पूछता है यार, मुझे समझ में नहीं आता है। सर आपका चश्मा कहाँ गया? सुबह तो था, चश्मा भी घूम के आ रहा है, ठीक है, केक लेने गया। महात्मा गांधी के समाधि स्थल का नाम क्या आपके? राजघाट। ठीक है, महात्मा गांधी जी की समाधि स्थल का नाम राजघाट है। राजघाट आपके कहाँ पर है? दिल्ली में। राजघाट आपके दिल्ली में है। कौन सी नदी किनारे आपके? यमुना नदी के किनारे। कौन सी नदी किनारे? यमुना नदी किनारे राजघाट दिल्ली में है। यहीं पर अभी जी ट्वेंटी हुआ था, जो आपके सारे राष्ट्र प्रमुख यहाँ गए थे, गांधी जी आगे, मोदी जी आगे थे, उनके पीछे पीछे सारे देश के नेता लोग चल रहे थे ना। मेलोनी भी थी, जॉर्जिया मेलोनी इटली की प्रधानमंत्री, है ना, जानते हो कि नहीं जानते हो? भारत में सर्दी के महीनों के दौरान पश्चिम और उत्तर पश्चिम से भारतीय उपमहाद्वीप में प्रवेश करने वाले उष्णकटिबंधीय चक्रवात कहाँ से उत्पन्न होता है? सर्दी जैसा लग रहा मुझे यार, है ना। अब उधर से कमेंट आएंगे, सर ये कर लो वो कर लो, ऐसा पी लो वो पी लो।
गुड, दिल्ली को दिल्ली का कहा है, बिल्कुल। चलो लक्ष्मी, ये आपके भूमध्य सागर के ऊपर, किसके ऊपर आपके? भूमध्य सागर, मेडिटेरियन सी, भूमध्य सागर के ऊपर, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। सर आज अच्छे लग रहे हो आप। और रोज रोज क्या बाबा, भारत में सर्दी के महीनों के दौरान पश्चिम और उत्तर पश्चिम से भारतीय उपमहाद्वीप में प्रवेश करने वाले उष्णकटिबंधीय चक्रवात कहाँ से आपके? भूमध्य सागर से। ऐसा लग रहा है कि कटिंग बनाने की जरूरत है, बट जा ही नहीं पाया मैं तुम लोगों से। योगेश सिंह के लिए तालियां, है ना। थैंक यू सर, आपकी क्लास बहुत ही हेल्पफुल है सर। मैं आपकी लाइव क्लास अटेंड नहीं कर पाता हूँ, रिकॉर्डेड देखता हूँ। Thank you so much sir, thank you दोस्त। Kailash Chauhan, very nice session sir, thank you so much sir. मुझे आपकी क्लास बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है सर, थैंक यू दोस्त, है ना। Guruji F C, very nice session sir, thank you so much. Hemant Malvi ji के लिए तालियां, इन्होंने भी बहुत अच्छे आंसर किए। तो इन लोगों के लिए बजा दो एक बार ताली। तुम तो ना कुछ करते हो, जो करते हो उनके लिए ताली तो बजा ही सकते हो। लाल बहादुर शास्त्री का जन्म कब और कहाँ हुआ था? लाल बहादुर शास्त्री जी का जन्म कब और कहाँ आपके? ठीक है, जय जवान जय किसान। Okay thank you, you are my favourite sir. पल्लो पायल पल्लो। चलिए, लाल बहादुर शास्त्री जी का जन्म आपके 2 अक्टूबर 1904, 2 अक्टूबर 1904। तो 2 अक्टूबर 1904 आपके मुगल सराय, कहाँ पर आपके? मुगल सराय, ठीक है। तो आपका मुगल सराय उत्तर प्रदेश में, मुगल सराय उत्तर प्रदेश में, ठीक है। तो मुगल सराय उत्तर प्रदेश में आपको याद रखना है, 2 अक्टूबर 1904 में लाल बहादुर शास्त्री जी का क्या होता है जन्म। विजयी पुरुष लाल बहादुर शास्त्री जी, जय जवान जय किसान, भारत के दूसरे नंबर के प्रधानमंत्री। गुड। सोनम चतुर्वेदी, सिद्धार्थ सिंह, काना यादव, कृतिका, ओहो आप देख ही नहीं रहे, मैं यहीं। ओके बेटा, प्रदीप परमार, चीकू, सुनील, रितिका, चंदन, रक्षा, विवेक, पायल, राधु, रुद्र, भावना, रिक्शाले भैया, शिवानी। चलो वीडियो को लाइक शेयर करो। स्वेज नहर के उत्तरी प्रवेश द्वार पर कौन सा बंदरगाह स्थित है? स्वेज नहर है ना, स्वेज नहर ये आपका स्वेज नहर, ठीक है, स्वेज नहर आपकी भूमध्य सागर और लाल सागर, मेडिटेरियन सी और रेड सी, तो भूमध्य सागर और आपका लाल सागर, भूमध्य सागर और आपके लाल सागर स्वेज नहर के उत्तर में, है ना, के उत्तर में आपका पोर्ट सईद, कौन सा बंदरगाह आपका पोर्ट सईद, ठीक है, कौन सा आपका पोर्ट सईद, ये आपको याद रखना है। तो स्वेज नहर के उत्तरी प्रवेश द्वार का कौन सा बंदरगाह आपका पोर्ट सईद, स्वेज नहर भूमध्य सागर और लाल सागर, भूमध्य सागर और लाल सागर आपने ये पढ़ी रखा होगा। लाल बहादुर शास्त्री का उपनाम क्या है? The man, the man of peace, the man of peace, शांति पुरुष, है ना, शांति पुरुष, द मैन ऑफ पीस, इनको क्या कहा जाता है? <laughs> आनंद क्या लिख रहा है? लोह पुरुष। <laughs> लोह पुरुष के लोह पुरुष, ये लोह पुरुष कौन सा है? लोह पुरुष, ठीक है। चलिए, द मैन ऑफ पीस, शांति पुरुष, द मैन ऑफ पीस, ये आपको याद रखना है, शांति पुरुष के नाम से इनको जाना जाता है, ठीक है, शांति पुरुष कहा जाता है, द मैन ऑफ पीस, शांति पुरुष, लाल बहादुर शास्त्री, जय जवान जय किसान, विजय घाट समाधि स्थल। कोई चाचा नेहरू बोल रहे <laughs> हे प्रभु क्या करूं मैं तुम लोगों का। प्रकाश की तीव्रता मापने वाले यंत्र को क्या कहा जाता है? साइनोमीटर, आकाश का नीलापन, ठीक है, आकाश का नीलापन, ठीक है, तो आकाश का जो नीलापन साइनोमीटर। बैरोमीटर आपकी वायुमंडलीय दाब, ठीक है, वायुमंडलीय दाब, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, वायुमंडलीय दाब, साइनोमीटर नीलापन, आपका प्रकाश की तीव्रता आपके, ये आपके ल्यूसीमीटर, या आपका ल्यूसीमीटर। तो प्रकाश की तीव्रता, इसका आंसर क्या आएगा आपका? ल्यूसीमीटर आएगा। क्या आएगा आपका? ल्यूसीमीटर। क्या आएगा आपका? ल्यूसीमीटर, है ना, प्रकाश की तीव्रता ल्यूसीमीटर। साइनोमीटर आपका नीलापन आकाश का, बैरोमीटर एटमॉस्फेरिक वायुमंडलीय दबाव प्रेशर, है ना। चलिए, तो टेन का आंसर क्या होगा बेटा? टेन का आंसर होगा आपका ए। लाल बहादुर शास्त्री को किस संस्थान से शास्त्री की उपाधि मिली थी? शास्त्री का टाइटल इनको कहां से मिला? सब पलट गए टिपोरे। हाँ, पायल ने देखो डिलीट किया अभी।
युवराज सिंह सर गांधी जयंती की हार्दिक शुभकामना आपको भी बेटा, है ना। मेरी बात का किसी को बुरा बुरा तो नहीं लगता है ना, मैं थोड़ा मजाक मजाक करता रहता है ना, तो आप उसको दिल पे और किडनी पे ना लाएं, लड़के लड़कियां कोई भी, है ना। तो ये आपके काशी विश्वविद्यापीठ, कौन सा आपका काशी विश्व, है ना, काशी विश्व विद्यापीठ, ठीक है। और ऐसा लग रहा है तो मैं बिल्कुल गंभीर मुद्रा में पढ़ा हूं आपको, काशी विश्व विद्यापीठ, है ना। अगर ऐसा किसी को लग रहा है ना कि नहीं यार सर आप तो ज़्यादा ही वो करते फलाना ढिमका, तो है ना, आकाश आकाश बोल रहा कि हाँ सर मुझे लग रहा है। क्या लग रहा है तुमको? क्यों रहा आकाश? देखो क्या कह रहे विवेकानंद जी, है ना, उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक मंजिल प्राप्त ना हो जाए। बट ये काहे के उठेंगे तो पड़े अजगर जैसे, है ना विवेकानंद जी, ये कोई सुनते क्या? ठीक है, तो ये आपको याद रखना है कि उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। कौन कहते हैं आपके? ये कहते हैं आपके स्वामी विवेकानंद जी। चलो सर, मेरे यूट्यूब में एड बहुत ज्यादा आ रहा है, धो लो उसको एक बार पानी से अच्छे से, कमेंट रखो। <laughs> छोड़ दो, ठीक है, चलो छोड़ दो। तो एलोरा की गुफाओं का निर्माण किसके द्वारा आपके? तो एलोरा की गुफाओं का निर्माण ये आपके किसने करवाया था, इसका आंसर करें आप लोग, ठीक है। और एलोरा में गुफाओं की संख्या 34 है। एलोरा गुफाओं का संबंध कौन से धर्म से आपके? आपका जैन धर्म, है ना, बौद्ध धर्म, ठीक है, जैन बौद्ध और आपका ब्राह्मण, कौन आपके जैन धर्म, जैन जैन बौद्ध और जैन बौद्ध और आपका ब्राह्मण धर्म, ठीक है, ब्राह्मण धर्म। एलोरा की गुफा यूनेस्को की धरोहर में कब शामिल किया गया था? 1983 में। एलोरा में कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट राजा, कौन आपके? राष्ट्रकूट राजा जिनका नाम था आपका कृष्ण प्रथम। क्या था आपका? कृष्ण प्रथम, ठीक है, कृष्ण प्रथम। ये देखो आपके, है ना, ब्राह्मण बौद्ध एवं जैन, है ना, राष्ट्रकूट कृष्ण प्रथम चौंतीस नाइनटीन एट्टी थ्री, ये है ना। अच्छा एक रह गया, ओके, राष्ट्रकूट कौन आपके? राष्ट्रकूट, ये पढ़ लो एक बार।
अच्छा मोदी जी आए हैं, मोदी जी इनके ग्वालियर में आए हैं। ऐसा लिखेंगे तो ऐसा सर मोदी जी हमारे ग्वालियर में आए हैं, तो तुम्हारा ग्वालियर मतलब हम पाँव भी नहीं रख सकते वहाँ ऐसा। सामने से हटो तभी तो पढ़ेंगे। लो हट गया भैया, पढ़ लिया। एसएससी फाउंडेशन ऑफलाइन बैच आपका ये तीन अक्टूबर से, मतलब तीन अक्टूबर कल है, आज का था बट वो बोले गांधी जी का बर्थडे है तो बोले बच्चे सेलिब्रेट करेंगे, पार्टी वार्टी में जाएंगे गांधी जी शास्त्री जी के साथ, तो इसलिए तीन तक रखा आपने। तो ये आपको याद रखना है। आ, सर आज सर आपकी आवाज़ स्लो हो गई, स्लो नहीं है, ठीक है। तो तीन अक्टूबर ये कल से आपका मॉर्निंग पधारे आप, है ना, आठ बजे। ये SSC GD जवान बैच मैथ्स मैथ्स फ्री मिलेगा, फाउंडेशन बैच आपको आदित्य सर का सेवन डबल नाइन फीस है इसकी। दिल्ली पुलिस कांस्टेबल जिसकी फीस है ट्रिपल नाइन, इसमें मैथ्स फाउंडेशन आदित्य सर का आपको फ्री प्रोवाइड करवाया जाएगा। चलो, निम्न में से सबसे पहला वेब ब्राउजर कौन सा आपका? Chrome, Internet Explorer, Netscape Navigator, Safari. क्या होगा इसका आंसर? निम्न में सबसे पहला वेब ब्राउजर आपका नेटस्केप नेविगेटर। कौन आपका? नेटस्केप नेविगेटर, है ना। लाल बहादुर शास्त्री को भारत रत्न मरणोपरांत मिला था सबसे पहले इनको, ठीक है, 1966 में सबसे पहले मरणोपरांत, सबसे पहले मरणोपरांत 1966 में किसको मिला था आपके? लाल बहादुर शास्त्री जी को। एल्यूमिनियम की मोटी ऑक्साइड परत बनाने की प्रक्रिया, एल्यूमिनियम ए एल, क्या आपका एल्यूमिनियम, परमाणु क्रमांक क्या एल्यूमिनियम का, कौन बताएगा? सर सॉरी आपको मेरा कमेंट नहीं देख रहे हो, इतना गुस्सा, ओ हो हो। अरे जगो भाई, सो क्यों रहे, कमेंट रोको ना, तुमको नींद आ रही क्या? हैदर रोको तो कोई दोस्त नाराज हो गया तुम अलग। सर आज की पार्टी का ड्रेस कोड धोती है। बिल्कुल भाई युवराज, धोती और कुर्ता, कुर्ता पहन के नहीं आना, वो इस टाइप से गांधी जी वाले स्टाइल में आना है। और करो नीचे बस। सर जी सॉरी ना, आप मेरा कमेंट नहीं देखे थे। आकाश, क्या नाम है, बाहेश्वर, ठीक है। अरे आकाश जी यार कैसी बात कर रहे हो, तुम्हारे लिए आकाश से मैं चांद तारे ला सकता हूँ, कमेंट की बात कर रहे हो, छोड़ दो। तो ये आपका एनोडाइजिंग, क्या आपका एनोडाइजिंग, ठीक है। तो एनोडाइजिंग एल्यूमिनियम की मोटी ऑक्साइड पर परत बनने की प्रक्रिया है, ठीक है। किसी बात कर रहे हो यार आकाश जी, तुम चांद पे ले चलो तुमको, बोलो।
पानी पी रहा एक मिनट, तब तक आंसर कर दो। आशा सूर्यवंशी ने मुंह बना लिया। आशा सुबह मेरे को ऐप की क्लास में बोल रही थी कि कृतिका का नाम मत बिगाड़ो आप, वो मेरी सिस्टर है, है ना। गुस्सा हो गई थी। मैंने कहा ठीक है कृतिका को बोल दूंगा। आशा है तुम्हारी सिस्टर है क्या? चलो, लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु कब और कहाँ? तो लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु आपके ग्यारह जनवरी, ग्यारह जनवरी 1966 में आपका ताशकंद समझौता, क्या आपका ताशकंद समझौता आपका उज्बेकिस्तान। तो ताशकंद उज्बेकिस्तान में क्या है? ताशकंद उज्बेकिस्तान नामक स्थान पर, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, है ना। तो ताशकंद उज्बेकिस्तान में, है ना, 11 जनवरी 1966 में इनकी क्या होती है? मृत्यु हो जाती है, ठीक है। मनुष्य के खून का पीएच कैसा होता है? मनुष्य के खून का पीएच कैसा होता है? मनुष्य के खून का पीएच कम क्षारीय, है ना, 7.4, है ना, 7.4 पीएच होता है, 7.4 पीएच कम। ये आपका हिपेरिन, है ना, हिपेरिन के कारण क्या होता है? ब्लड जमता नहीं, हिपेरिन के कारण ब्लड जमता नहीं है। स्टडी ऑफ ब्लड क्या कहलाता है? हेमेटोलॉजी। क्या कहलाता है? हेमेटोलॉजी। तो स्टडी ऑफ ब्लड क्या कहलाएगा? तो स्टडी ऑफ ब्लड कहलाएगा आपका हेमेटोलॉजी, ये आपको याद रखना है। और हिपेरिन पदार्थ के कारण ब्लड जमता नहीं, ब्लड का पीएच 7.4। ब्लड ग्रुप कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के, है ना, A B O A B, ठीक है। लाल बहादुर शास्त्री की समाधि स्थल का नाम क्या है? बताओ रे भैया, लाल बहादुर शास्त्री जी की समाधि स्थल का नाम क्या है? काना यादव पता नहीं क्या ये बात कर रहा है, रिंकी भगवान जाने, हमको तो कुछ बताओ, हम भी तो जाने क्या चल रहा है। लाल बहादुर शास्त्री की समाधि स्थल का नाम आपका क्या है? विजय घाट। क्या आपका? विजय घाट, ठीक है। का, काना तो आते ही बात करने, रिंकी मिंकी पिंकी चिंकी से ही बात करेगा, है ना। तो ये लाल बहादुर शास्त्री की समाधि स्थल का नाम विजय घाट है। निम्न में से, निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले यह तर्क दिया कि उच्च घाटे की स्थिति में लोग अधिक बचत आ, करते हैं? इसका आंसर करिए आप। Amartya Sen, Esther Duflo, David Ricardo, Adam Smith. Question number 14 का आंसर करिए आप लोग। तो जो आपके डेविड रिकार्डो है, कौन आपके डेविड रिकार्डो? तो निम्न में से किसने सबसे पहले यह तर्क दिया कि उच्च घाटे की स्थिति में लोग अधिक बचत करते? David Ricardo.
लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये आपके सामने दिख रहा है, लाल बहादुर शास्त्री अवांतरीय अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। सर जी आप बहुत अच्छा पढ़ाते, पढ़कर खुशी हो रही, बहुत बढ़िया दोस्त, मुझे भी खुशी हो रही है आपका कमेंट पढ़ के। लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा आपके कहाँ पर है? वाराणसी में। कहाँ पर आपके? वाराणसी में। कहाँ पर आपके? वाराणसी में, ठीक है। कहाँ पर आपके? वाराणसी में। फटाफट वीडियो को लाइक शेयर कर दो एक बार। निम्नलिखित स्टॉक एक्सचेंज में से किसका सूचकांक सेंसेक्स नाम है? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, इसकी स्थापना कब आपके? 1875 में। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज स्थापना 1875 में, आपको याद रखना है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा आपका? बी होगा इसका answer, BSE Bombay stock exchange, यह बीएसई शेयर मार्केट। में दम में फी, में दम में फी पूर्वजों की पूजा का एक उत्सव है, यह राज्य में मनाया जाता, कौन से राज्य में? ठीक है, कुछ बोला था आपसे, किससे भाई? तेजस्विनी। हाँ सर मोदी जी ग्वालियर में है, ओके जाओ मिलाओ। देखो हिमाचल प्रदेश में मैंने आपको बताया था एक चंबा पर्यटन स्थल है, क्या आपका चंबा पर्यटन स्थल है। तो चंबा पर्यटन स्थल कहाँ पर आपके? तो चंबा पर्यटन स्थल आपके, और चुंबी घाटी कहाँ पर है? चुंबी, चुंबी सिक्किम में, ठीक है। तो चुंबी घाटी कहाँ पर आपके? तो चुंबी घाटी सिक्किम में है। चंबा पर्यटन स्थल आपके हिमाचल प्रदेश में। और ये जो आपका मैं दम में फी पूर्वजों की पूजा का उत्सव आपके असम में है ना। देखो ये पूर्वजों का उत्सव में फी दम में फुआ फुआ जो भी है, हुआ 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 फुआ। चुंबी घाटी बेटा सुनील पूछ रहा है सिक्किम में है ना। कितना पढ़ने वाला लड़का होनार हो। रंजीत एक बार मेरी सुन लो सर जी। रंजीत सर, मट्टनचेरी ये आपके, ये डच और पुर्तगालियों के मध्य बड़ा विवाद था इसमें, डच और पुर्त, ठीक है, तो डच और पुर्तगालियों के मध्य, ठीक है, तो डच और पुर्तगाली के मध्य बड़ा विवाद का कारण था ये, ठीक है। मट्टनचेरी महल, इसको डच पैलेस भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? डच पैलेस भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? डच पैलेस भी। ये आपके कहाँ पर आपके? ये आपके केरल, मट्टनचेरी महल ये आपके केरल में है। कहाँ पर आपके? मट्टनचेरी महल आपके केरल में। कहाँ पर आपके? केरल में, मट्टनचेरी महल केरल में, ठीक है।
सत्रह का आंसर डी होगा। ये रहा मट्टनचेरी महल, पेंटिंग वेंटिंग से लगी अंदर। द सीक्रेट्स ऑफ नागास पुस्तक के लेखक कौन है, है ना? The secrets of Nagas, Amish Tripathi. Jhumpa Lahiri ने किताब लिखी है द लोलैंड, द लोलैंड, ठीक है, द द लोलैंड नामक और the namesake, the namesake, the lowland और द नेमसेक नामक किताब के लेखक झुम्पा लाहिड़ी है। सलमान रुश्दी की तो बहुत सारी किताबें। अठारह का आंसर बी होगा बेटा, है ना। भारत के किस राज्य में राष्ट्रीय जल क्रीड़ा संस्थान नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वाटर, ठीक है, कहाँ पर है? वीडियो को लाइक शेयर कर दो बाबा एक बार। हेलो सर दीपमाला हो बेटा, हेलो। चलो, भारत के किस राज्य में राष्ट्रीय जल क्रीड़ा संस्थान national institute of water sports Goa वाले बीच में, कहाँ पर आपके? गोवा में। भारत रत्न प्राप्त करने वाले किसी व्यक्ति का जन्मदिन इंजीनियर दिवस के रूप में। जेआरडी टाटा को भारत रत्न आपके 1992 में, अब्दुल कलाम साहब को, ठीक है, अब्दुल कलाम साहब को 1997 में। सीवी रमन, इन्होंने रमन प्रभाव की खोज करी थी 1928 में। इनको भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल मिला 1930 में, 1903 में इनको भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल मिला है। एम विश्वेश्वरैया 15 सितंबर, 15 सितंबर इंजीनियर्स डे, एम विश्वेश्वरैया 15 सितंबर इंजीनियर्स डे। 20 का आंसर बी होगा, 20 का आंसर बी होगा। चलो, अजंता एलोरा की गुफाएं कहाँ पर स्थित है? अजंता एलोरा की गुफाएं, फटाफट आंसर कर दो। अजंता गुफाओं की संख्या किसके द्वारा है ना? अजंता की गुफाओं का निर्माण किसके द्वारा? अजंता में गुफाओं कुल संख्या, अजंता गुफाओं किस धर्म से संबंधित है? अजंता गुफा को यूनेस्को में कब शामिल किया गया था? ये होमवर्क है कि क्या दिया है? ठीक है, नहीं ये होमवर्क नहीं है। अजंता एलोरा गुफाएं कहाँ पर आपके? औरंगाबाद में। कहाँ पर आपके? औरंगाबाद, है ना, कहाँ पर आपके? औरंगाबाद। अजंता की गुफाओं का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था आपके? ये आपके वाकाटक, वाकाटक है ना, राजा हरिसेना का बड़ा योगदान था, है ना। और अजंता में गुफाओं की कुल संख्या 29। अजंता गुफाएं कौन से धर्म से आपके? ये आपके बौद्ध धर्म से संबंधित है। किससे? आपके बौद्ध धर्म से। अजंता गुफाओं को यूनेस्को धरोहर में 1983 में शामिल किया गया था। कब आपके? 1983 में, ठीक है। चलिए इसको देख लो आज, है ना, फटाफट से। का मोदी जी के पास चले गए क्या?
यूजर फोर के लिए तालियां, लक्ष्मी कुशवाहा के लिए तालियां, बहुत अच्छा आंसर किए। प्रियंका ठाकुर है ना, प्रियंका ठाकरे, सुनीता गुंदिया के लिए तालियां, थैंक यू सर। ओके बेटा, चलिए ये आपका होमवर्क है, ये आपका क्या है, होमवर्क, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये होमवर्क है। कमेंट बॉक्स में आपको होमवर्क लिखना है, अपनी प्रतिक्रिया देना है, आपको सेशन कैसा लगा। क्लास हमारी डेली पाँच बजे। आशा सूर्यवंशी, आप मेरा नाम कभी नहीं लेते, जाते जाते आपका नाम ले लिया, ठीक है। तो वो कमेंट बॉक्स में आंसर करिएगा, प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। क्लास डेली होती है हमारी, और ये एसएससी फाउंडेशन बैच आपको ऑफलाइन कल से प्रारंभ हो रहा तीन अक्टूबर से, समय सुबह आठ बजे से दो बजे तक, समय सुबह आठ बजे से दो बजे तक का रहेगा बेटा। ये SSC GD जवान बैच आपका सेवन डबल नाइन फीस, इसमें मैथ्स फ्री फाउंडेशन मिलेगा आपका, आदित्य सर के द्वारा इसमें आपको पढ़ाया जाएगा दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का फीस है ट्रिपल नाइन, कितना फीस है आपका, ट्रिपल नाइन सूर्य बैच है ना, फ्री फाउंडेशन मैथ्स मिलेगा आपको इसमें। S C M T S batch चाहते हैं जिसकी फीस है सिक्स डबल नाइन, या फिर एसएससी फाउंडेशन जिसकी फीस है वन ट्रिपल नाइन है। इसके अलावा विनर्स पब्लिकेशन की बुक्स आपके सामने आपको दिखाई पड़ रही, इसे भी आप देख लीजिएगा। इसके अलावा ये ई मैगजीन आपके अगस्त माह की है, ठीक है, अगस्त माह की आपकी ई मैगजीन आपके सामने आपको दिखाई पड़ रहा है, ऐप पर जाकर फ्री डाउनलोड करें आप। ये विनर्स का प्रैक्टिस जोन है, विनर्स का क्या आपका प्रैक्टिस जोन है, ठीक है, यहाँ पर आप पहुँचे, प्रैक्टिस करें। टेलीग्राम पीडीएफ चैनल आपके winners institute के ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर पीडीएफ मिल जाएगी आपको। विनर्स के ऐप में क्या क्या फीचर है आपके सामने आपको दिखाई पड़ रहा है दोस्तों। ये विनर्स के यूट्यूब चैनल है, इनको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उम्मीद करता हूँ आज का सेशन पसंद आया होगा, ठीक है, है ना। उम्मीद करता हूँ आज का सेशन पसंद आएगा। हाँ भाई त्रिभुवन सिंह, ठीक है। तो क्लास डेली होती है शाम को पाँच बजे, है ना। All exam, M P P S C pre, S S C, Vyapam, जो भी आपकी एग्जाम्स होती, जहां पर भी जीएस है, ऑल एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण क्लास है। इस क्लास को आप जरूर देखें। पुरानी क्लासेस आप रिकॉर्डेड फॉर्म में 1.25 या 1.5 की स्पीड में देखें ताकि आपका रिवीजन रिकॉल हो जाएगा। बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको पढ़ाई, बहुत सारी करवाई है। क्लास में आपको कंटिन्यू बने रहना, तभी कुछ होगा उद्धार भैया, ठीक है। अगर जीएस को सच में स्ट्रॉन्ग करना है तो आपको डेली क्लास अटेंड करना होगी। एक घंटे की क्लास रहती, मुश्किल से क्या लगता है, ठीक है। इस बहाने आपका रिवीजन हो जाता ऑल सब्जेक्ट, ठीक है। तो आज इतना ही रखेंगे, आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, bye bye, good day, take care.